हाई दोस्तों कैसे हैं आप सभी में डॉक्टर अन्विया फिर से अपने यूट्यूब चल्ड पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं और आशा कर रहा हूं सभी ठीक है मसते इंजोई कर रहे हैं थोड़ा सा नॉइस हो सकता है यह मैं मान सकता हूं क्योंकि हमारे आप अभी हे इसको इडिट भी नहीं कर रहे हैं और सीधे अपलोड कर रहे हैं ठीक है फिर भी कहीं हो तो बताईएगा जरू क्रोस कल्चर मेनेजमेंट पर आ जाते हैं थार्ड मोस्ट इंपोर्टन क्योशन अंधिम प्रहार का सिंपल से पूच रहा है कि कल्चर के अंदर यह बताओ व कहिल माता-पीता के प्रणाम करना चाहिए कोई कहेगा नहीं करना चाहिए हमें तो बगवान को परणाम करना चाहिए मता पिता ही हमारे पहले बगवान है तो हमें उनको कही करना चाहिए कोई कहेगा कि नहीं मेरको तो मस्ज़िद में जाना है कोई कहेगा नहीं मुझे तो चर्च में जाना है तो सब के values अलग-अलग होते हैं So values are the principal which were developed है ना तो वेल्यूस कोर प्रिंसिपल्स होते हैं डिफर करते हैं वन टू-वन परसन हो सकता है आपके ब्रधर सेफ्टर की वेल्यू अलग-अलग हो ठीक है वर्ल्ड व्यू के अंदर इसका आप कह सकते हो फंडामेंटल जो फंडामेंटल कल्चरल के बिलीफ होते हैं कि परमात्मा एक ही है वुसी ने हम सब को बनाया है वही है जो करने वाला है हर सोसाइटी यही बात कर रही हर कास रिलीजन यही वर्ल्ड व्यू के अंदर आती हैं यहां पर थोड़ा साब रिलीजन बेग्राउंड से युमन वैल्यूस के बेग्राउंड को जाओगे तो आपको इसली समझ में आ जाएगा ना नेक्स्ट तो सोशो कुल्चर सिस्टम होता है हमारी महा की सोसाइटी और उसका ट्रेडिशन उसको जो रिलीजन हम फूलो करते हैं उससे जो हमारा क्लिकतल सिस्टम वह सोशो उचय पर इढलता है और इसके साथ में तीन सिस्टम अपने आंजाते हैं इसकेला अपने कौन-कौन से जा वाव हुँ ठीक है हाव दिस स्वरियां हाव दिस एलिमेंट वर्क टूगेदर अब यह सारे के सारे सिस्टम एक साथ वर्क करते हैं जब हम तोशियो कर्ट्चर इंडिविज्वल कल्चर और वर्ल्ड व्यू तीनों को साथ में कम्बाइंड करके देखते हैं क्योंकि कल्चर जो है वो नि제युे क्या है एक ब्रॉडर अश्यपट जिसके अन्दर सॉसाएटी का भी रोल है जिसके अन्दर इंद्विज्वल का भी रोल है जिसके अंदर रितिक्स का भी रोल है जिसके अंदर और सॉतियो के अदिकल्फ घुक है यह व Elsちは मैं बहुत अन्क्रट को समझ रहा और individual की भी समझ गया और social culture भी समझ गया तो इसका benefit क्या होगा इसका benefit यह होगा कि जब भी हम culture की diversity समझ जाएंगे culture का differentiation समझ जाएंगे as a businessman तो ग्रेवियांस कम होंगे conflict कम होंगे growth होने की possibility बड़ेगी sustainable growth होने की possibility बड़ेगी अब कोई Hindu society के अंदर आके non-wage की shop लगाएंगा तो वहाँ पर growth होने की probability कम हो जाएगी और वहीं पर अगर कोई non-wage जैसे के आप कह सकते हो कि Christian society या Muslim society में जाके non-wage की shop लगाएगा तो वहाँ पर उसके chances बढ़ जाएंगे यहाँ पर आपको business perception से बात समझाने की कोशिश च काम होंगे मैं इंडिया में आया था मैं डोनल का corporation फर्स टाइम इंडिया में आया था और उसने beef burger बेजना स्टाइड किया था बईज़ा शिव सेना ने दोड़ा दोड़ा के बगाया था उसके बाद वह आया और कहा कि नहीं हम बीफ बर्गर नहीं बेजेंगे है ना और हम क्यों बात आप की की हो जाती चल्चर की हो जाती दोलतर बटर रॉलप एक म्यूंट को थीरिस आपको मिस्स नहीं होई बता देता हूं वर्ड़ीं tryna क्योक्ते तीनों को मिला कर हमारा कल्चर डेवलप्ट होता है और तीनों का डाइवर्सिफिकेशन ध्यान रखोगे तो बिजनेस में ग्रोथ होगे इसके चार पॉइंट है कॉन्फिक्ट कम होगा रिलेशन्शिप स्ट्रोंग होगा कम्यूनिकेशन स्ट्रोंग होगा और नहीं-nहीं च